हेलो एवरिवन स्वागट है आपका हमारे अपने यूट्यूब चानल पे आज हम आपको बनाना सिखाएंगे पास्ता जब आपकी मम्मी ना हो घर पे तो हम बच्चे मिलके जिस तरीके से पास्ता बना रहे है वैसे तो इसको मैकरोनी भी कहते है बट मुझे तो पास्ता कहने अच्छा लगता है देखो तो यहां पर हमने क्या करा सबसे पहले पानी लिया एंड पानी के अंदर जो है इस तरीके से मैकरोनी को बॉइल होनी के लिए रख दिया एंड आज ना हमारे मम्मी पापा दोनों ही घर पे नहीं ते तो हमने सोचा कि चलो कुछ ऐसा बनाते है ल नमक भी डाल देना अब क्यों तो हम बच्चे देखो इतना कहां पता होगा हमें पर या मरी मम्मी डालती है तो हमने भी डाल दिया उसके बाद में एक कडाया लिया एंड उसके अंदर हमने डाला ओईल ठीक है अब मुझे देखो ऐसा कोई मेजरमेंट वगरा पता नहीं है बस मैंने अपने इसाफ से डाल दिया इसको गरम होने के बाद में जब वो दो मिनिट में गरम हो जाए फिर आप उसके अंदर जीरा और राई डाल दीजे एंड उसके बाद में फिर जो है आप इसके अंदर थोड़ा सा इसको गरम होने के बाद में हरी मिर्च डाल दीजे और आप प्याज भी डाल दीजे उसके अंदर और फिर उसको भी जो है अच्छे से पक जाए ना तो उसके बाद में फिर आप इसके अंदर टमातन डाल दीजिए ठीके और ना मिरको तो यह ना सबजिया काटने वी तर टाइम लग गया था बड कोई बात नी आखिर में अनद पाउडर दाल दीजिए और उसको पकाने के बाद में फिर आप उसके अंदर जो है सौसीज आइड गर सकते हैं यह थोड़ा सा गरम मसाला था क्योंकि में यह पड़ा वहा था सामने तो मैंने डाल दिया यह मैंने मम्मी न बनाया था गरम मसाला एंड इसका वाल में हम जो है इसको थोड़ी देर के लिए पकने के लिए रख देंगे एंड जब यह अच्छे से पक जाएगा उसके डालेंगे सौसे अब देखो तुम लोग उपर से डालो सौसे वह तुमारी मर्जी है लेकिन फिर में को बाद में मिक्स करने में प्रॉब्लम होगी इसके लिए मैंने चीज इसको बाद में चाहिए पास्ता किपने बीए जब करें। । आह पर घृणगे से जएका भीक्ता के सने सौसे तब रख देख हो जाए तो हमने सोचा कि चलो इसको डाल देते हैं फिर हमने थोड़ा सा धनिया उपर से डाल ला था मैं शूट करना भूल गई थी फिर एट लास्ट हम जो है इसके इनल सॉस डाल देंगे टेमाटा सॉस ताकि उसका अच्छे से इनहेंस होके फ्लेवर आए और उसके बन में जो है हम विनेगर में भूल गई थी तो यह जो अब मैंने डाला है यह विनेगर है तो विनेगर भी डाल देंगे इसके अंदर एंड देखो इतना टेस्ट बनाता था ना आप भी जरू घर पर ट्राए करना बाई